What is bullying? Bullying क्या है? जब क्लासरूम डिसिप्लिन और मैनेजमेंट की बात आती है तो जो बिगेस्ट ब्रीच ऑफ डिसिप्लिन है वो बुलिंग कहलाता है। बुलिंग जो है वो एक ख़ास रवैया है। ये वो रवैया है जिसके तहत किसी एक शख्स से दूसरे शख्स को बहुत नुकसान पहुंचता है। इसका मतलब ये है कि कोई एक शख्स जो है वो दानिस्ता तौर पर विलिंगली किसी दूसरे शख्स को नुकसान पहुंचाता है, and the intent is malicious. ये दानिस्ता तौर पर किसी को नुकसान पहुंचाने का नाम है। वो नुकसान जो है वो वर्बल शक्ल में भी हो सकता है और फिज़िकल शक्ल में भी हो सकता है, यानी इसमें गाली गलोच भी आ जाता है और फिज़िकल अब्यूज़ भी आ जाता है, जिसमें जो स्टूडेंट्स आमतौर पर एक दूसरे को मारते हैं। बुलिंग जो है ये एक बहुत ख़तरनाक अमल है और इसके ज़रिए किसी दूसरे शागिर्द को, तालिब इल्म को बहुत नुकसान पहुंच सकता है, साइकोलॉजिकल नुकसान पहुंच सकता है और कोई फ़िज़िकल भी नुकसान पहुंच सकता है। तो जब हम डिसिप्लिन की, मैनेजमेंट की बात करते हैं तो उसमें बुलिंग के ऊपर हमें ख़ास तवज्जो देनी चाहिए। बुलिंग जो है वो स्कूल्स में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए और अगर है तो उसको फौरी तौर के ऊपर उसको ख़त्म करना चाहिए। आमतौर पर बुलिंग जो है वो क्लासरूम्स में होती है और इसके अलावा स्कूल में जो बड़ी उम्र के तालिब इल्म हैं वो छोटी उम्र के जो तालिब इल्म हैं उनको बुली करते हैं। तो इस चीज़ को जो है वो वाज़ेह तौर पर देखना चाहिए कि कौन किसको बुली कर रहा है, कौन बुली हो रहा है। Both the bully and the victim both are in the danger zone and both need to be controlled. हम वजाहत से जब बुलिंग को देखते हैं तो उसमें जो साइकिल ऑफ बुलिंग है उससे ये मुराद है कि एक विक्टिम होता है और जो बुली होता है वो उसको नुकसान पहुंचाता है। तो इसमें बहुत से लोग जो हैं वो रोल प्ले करते हैं। विक्टिम जो है उसको नुकसान पहुंचाया जाता है और जो बुली है वो नुकसान पहुंचाता है, मगर ये सिर्फ दो लोगों की कहानी नहीं होती। जब हम बुलिंग की बात करते हैं तो उसमें बहुत से लोग शामिल होते हैं। कुछ एक्टिवली इन्वॉल्व होते हैं, कुछ पैसिवली इन्वॉल्व होते हैं। मिसाल के तौर पर बुली के साथ उसका एक फॉलोअर भी हो सकता है। इसका मतलब ये है कि कोई ग्रुप की शक्ल में बुली किया जाता है, एक जो है वो लीडर होता है और बाकी उसके फॉलोअर्स होते हैं, उसके साथ साथ सपोर्टर्स भी होते हैं। वो एक्टिवली तो हो सकता है कि ना जो है वो नुकसान पहुंचा रहे हों, लेकिन वो फुली सपोर्ट बुलिंग को कर रहे होते हैं।
उसके साथ साथ पैसिव सपोर्टर्स होते हैं। पैसिव सपोर्टर्स जो हैं वो एक्टिव पार्ट प्ले नहीं करते, लेकिन वो बहरहाल बुली के साथ होते हैं और वो इस चीज़ का इजहार करते हैं कि वो बुली को सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा कुछ और किरदार भी होते हैं जो Bullying इंसिडेंट में जो है वो अहम किरदार अदा कर सकते हैं। उसमें एक को डिसएंगेज्ड ऑनलुकर कहा जाता है। इसका मतलब है कि वो Bullying इंसिडेंट को देख रहा है और वो उसके बारे में कुछ भी नहीं कर रहा, ना वो उसको रिपोर्ट कर रहा है या कर रही है, बस वो उसको देख रहा है। सो डिसएंगेज्ड ऑनलुकर जो है वो भी Bullying इंसिडेंट का हिस्सा ऐसे होता है कि वो वहाँ मौजूद होता है जब Bullying हो रही है, मगर वो कोई एक्शन नहीं ले रहा होता। इसके अलावा एक पैसिव डिफेंडर होता है। ये वो शख्स होता है जो कि Bullying को बेसिकली जो है वो डिसलाइक करता है, but he or she does not show open retaliation, he or she does not curb the bullying incident. वो एक पैसिव डिफेंडर होता है, वो विक्टिम के साथ होता है मगर वो कुछ करता नहीं है। इसके अलावा जो है वो एक डिफेंडर होता है। डिफेंडर वो शख्स होता है who dislikes the bullying and tries to help the victim. ये एक्टिवली विक्टिम को हेल्प करने की कोशिश करता है। तो जब हम Bullying की बात करते हैं तो Bullying में ये कुछ ऐसे किरदार हैं जो कि कुछ एक्टिव रोल प्ले करते हैं और कुछ पैसिव रोल प्ले करते हैं। अब Bullying किसको कहते हैं? Bullying में क्या आ जाता है? Bullying में जो है इंसल्ट आ जाती है, टीजिंग आ जाती है, आप किसी को तंग करते हैं। इसके अलावा Bullying में अब्यूज़ आ जाती है, you verbally or you physically abuse someone, and this is as close to a crime. ये नहीं होना चाहिए। आप थ्रेटन करते हैं, आप जो हैं वो ओपनली किसी को थ्रेटन करते हैं, किसी की लाइफ या प्रॉपर्टी को थ्रेटन करते हैं, ये भी Bullying कहलाता है। इसके अलावा आप किसी की तज़हीक करते हैं, आप किसी को ह्यूमिलिएट करते हैं, that is also bullying and again it should not happen in schools. आप हैरस करते हैं, harassing, humiliating, they are close together and when you do them together it can have a bad psychological effect on the student. ये जो है ये नहीं होना चाहिए। इसके अलावा मॉबिंग, मॉबिंग का मतलब ये है कि आप मिलकर किसी को विक्टिमाइज करते हैं। This again is a very dangerous trend and this can lead to psychological trauma among students who are victims. तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो Bullying के उसमें आती हैं, ज़ुमरे में आती हैं, और कोशिश ये करनी चाहिए कि टीचर्स जो हैं वो इनका इस चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें और कोशिश ये करें कि ये जो तमाम Bullying की डेफिनेशंस हैं ये क्लासरूम में या स्कूल में पेश ना आएँ, क्योंकि Bullying जो है ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव बिहेवियर है और इसकी जो एक्सट्रीम शक्ल है उसके बहुत ज़्यादा नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं।